नमस्कार दोस्तों, सुरेन हिंदी क्लास में आज हम पढ़ते हैं उत्तर आधुनिकतावाद। उत्तर आधुनिकतावाद जो है ये आधुनिकतावाद के बाद में पनपा है, यानी इसका जन्म जो है वो आधुनिकतावाद के बाद में। तो आधुनिकतावाद बताया जाता है कि प्रथम विश्व युद्ध से शुरू हुआ पश्चिम के देशों में, और द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात जो है वो उत्तर आधुनिकतावाद का गर्भधारण हो गया, और लगभग पेरिस की क्रांति जो हुई थी वहां तक आते आते इसका जन्म जो है वो हुआ है। यानी आधुनिकतावाद के विरोध में जो है वो उत्तर आधुनिकतावाद का जन्म हुआ। उत्तर आधुनिकतावाद पदबंध का प्रयोग सर्वप्रथम जॉन बार्थ ने उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में कला के संदर्भ में किया था। यानी इस पदबंध का, यानी इस नाम का सर्वप्रथम प्रयोग जो है वो जॉन बार्थ ने उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में कला के संदर्भ में किया था। फ्रांस में उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में पेरिस की क्रांति की असफलता के बाद यह विचारधारा देरिदा व फूको जैसे विचारकों ने उत्तर आधुनिकता को विकसित किया। तत्पश्चात लयोतार, लयोतार जो है इनकी एक पुस्तक भी है post modern, post modern condition. तो उस पुस्तक में लयोतार तथा फ्रेडरिक जेमसन ने उत्तर आधुनिकतावाद को विकसित किया। उत्तर आधुनिकता, उत्तर आधुनिकता आधुनिकता की कोख से जन्मा वह परखनली शिशु है जो गर्भस्थ होकर अपनी ही जननी को नष्ट कर रहा है। ऐसा माना गया है कि जो आधुनिकतावाद की कोख से ही जन्म लिया और आधुनिकतावाद को ही उसने जो है वो नष्ट करने का कार्य किया। उत्तर आधुनिकता महावृत्तांतो, ये महत्वपूर्ण बात है क्योंकि क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि उत्तर आधुनिकतावाद से संबंधित कौन सा कथन नहीं है, तो उसमें कुछ पंक्तियां आ सकती हैं। तो उत्तर आधुनिकता महावृतांतों जैसे रामायण, महाभारत, बाइबिल को नकारती है, यानी महावृतांत जो है हमारे उनको नकारती है। साथ ही यह मूल्य मीमांसा को भी नकारती है। इस प्रकार मूल्यहीनता की पक्षधर भी है उत्तर आधुनिकता। उत्तर आधुनिकता व्यक्ति केंद्रित समीक्षा दृष्टि है जो यह मानती है कि कुछ भी संपूर्ण नहीं है, अतः संपूर्णता का खंडन करती है। यानी उत्तर आधुनिकता जो है वो व्यक्ति केंद्रित एक समीक्षा दृष्टि है, एक विचारधारा है जो संपूर्णता का खंडन करती है। वह ऐसा मानती है कि इस दुनिया में, इस जगत में कुछ भी संपूर्ण नहीं है।
बोदरिया ने, विचारक है एक, बोदरिया ने उत्तर आधुनिकता पर कई ग्रंथ जैसे कंज्यूमर सोसाइटी, फेटल स्ट्रेटजीज आदि में विचार प्रस्तुत किए हैं। यानी उत्तर आधुनिकतावाद से संबंधित इन्होंने इन ग्रंथों में अपने विचार प्रस्तुत किए हैं। डॉक्टर नामवर सिंह, डॉक्टर नामवर सिंह ने अपने लेख अपने लेख उत्तर आधुनिकता और हिंदी साहित्य में लिखा है। ये जो लेख है नामवर सिंह जी का, उत्तर आधुनिकता और हिंदी साहित्य, ये माध्यम पत्रिका में प्रकाशित हुआ था। इसमें इन्होंने लिखा है कि उत्तर आधुनिकता क्या है, एक तरह से डायलेक्टिक्स ऑफ डिफीट है, यानी हार का द्वंद्ववाद है। डायलेक्टिक्स यानी द्वंद्ववाद, तो हार का द्वंद्ववाद है जो पराजय फ्रांस की असफल क्रांति से पैदा हुआ है, जो पराजय से पैदा हुआ है। कौन सी पराजय से? फ्रांस की असफल क्रांति से। और पराजय में जो विचारधारा पैदा होती है वह पोस्ट मॉडर्निज्म के रूप में निकलती है। पोस्ट पोस्ट मॉडर्निज्म का मतलब उत्तर आधुनिकता के रूप में निकलती है, जो भी पराजय से विचारधारा पैदा होती है। फ्रेडरिक जेमसन के अनुसार उत्तर आधुनिकता परवर्ती पूंजीवाद की उपज है, यानी बाद में जो पूंजीवाद पैदा हुआ है दुनिया के अंदर, कहता है कि उसकी वजह से जो है ये उत्तर आधुनिकतावाद जो है वो पैदा हुआ है। ये फ्रेड फ्रेडरिक जेमसन ने कहा है। कृष्णदत्त पालीवाल ने उत्तर आधुनिकता की डोर पुस्तक में, यानी इनकी एक पुस्तक है, उसमें मिशेल फूको और टाफलर की मान्यताओं को उद्धृत किया है। यानी ये, ये हिंदी के विद्वान हैं कृष्णदत्त पालीवाल, इनकी एक पुस्तक है उत्तर आधुनिकतावाद की डोर, उसमें इन्होंने लिखा है। वैसे उत्तर आधुनिकतावाद की कुछ झलक हिंदी के अंदर जो है वो श्याम मनोहर जोशी की रचनाओं में भी है और उदय प्रकाश की रचनाओं में भी कुछ कुछ झलक जो है वो उत्तर आधुनिकतावाद की जो है वो मिलती है। तो ये कुछ तथ्य था उत्तर आधुनिकतावाद से। फिर मिलेंगे किसी अच्छे विषय के साथ, तब तक के लिए बाय।